हाय गाइस, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube Channel पे। तो दोस्तों कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप सभी नए लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ट्रेडिंग से रिलेटेड वीडियो लेके आता रहता हूं और ईजी वे में ट्रेडिंग को समझाने की कोशिश करता हूं। और काफ़ी लोगों का मैसेज आ रहा था कि आप ग्रुप में ट्रेड कर रहे हैं तो अब हम यहाँ पे सीखने के लिए कुछ नहीं, नहीं भाई मैं आपको उसमें भी सिखाता हूँ, लेकिन आप बस देख के सीखने की कोशिश कर लो बस, ठीक ना। और एक दो वीडियो उसका आएगा तो एक दो वीडियो अब ये पर्सनल का भी मैं उसमें डालूंगा, आप लोगों को प्राइस एक्शन सिखाऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हालांकि दिन में मैंने प्रॉफिट कर लिया है काम भर का, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको कुछ ट्रेड करके दिखाता हूँ। और मुझे हंड्रेड लगाना है, तो देख सकते हो एटी एट हो गया है। तो मैं फाइव फाइव डॉलर का ट्रेड यहाँ पे प्लेस करने वाला हूँ। तो प्राइस एक्शन मैं आपको बता दूँ दिखता कैसे, किस जगह पे। अब एक जगह यहाँ देख सकते हो कॉमन लेवल आपको दिख रहा है। अब यहाँ से अगर जो मार्केट वहाँ तक जाती है और वहाँ पे प्राइस एक्शन दिखना शुरू हो जाता है, यानी वीकनेस दिखना शुरू हो जाती है कैंडल में, यानी कि जो पार्टी उस साइड में जा रही है वो वीक है, तो नेक्स्ट कैंडल पे वो लेवल के आसपास फिर अपोजिट कलर की कैंडल आ सकती है। तो देखते हैं ये कैंडल ग्रीन बनती है, वहाँ जाती है तो क्या हमें वीकनेस दिखाई देती है, प्राइस एक्शन दिखना शुरू होता है कि नहीं होता है, फिर हम ट्रेड प्लेस करेंगे। तो जा रही है कैंडल ऊपर, अरे यहीं से रिटर्न हो गई, चलो कोई इशू नहीं। दूसरे चार्ट पे मैं आपको दिखाता हूँ। अब जैसे यहाँ देखो कैंडल आई कॉमन लेवल पे आके यहाँ पे वीकनेस दिखने लगी, अपोजिट कलर की कैंडल आ गई। अभी हम और बड़े टाइम फ्रेम पे भी चेक कर सकते हैं, देख सकते हो कुछ ना कुछ आपको लेवल वहाँ पे दिख ही जाएगा। इस तरह से आप ट्रेड कर सकते हो। चलो देखते हैं यहाँ पे ट्रेंड क्या है, डाउन है, तो हमें अगर जो ट्रेड भी प्लेस करना होगा तो हम डाउन डायरेक्शन की ट्रेड प्लेस करेंगे। चलो फाइव डॉलर का मैंने यहाँ पे ट्रेड प्लेस किया हुआ है। जिसका ट्रेंड होगा ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी आपको उसी साइड की ढूंढनी है। हालांकि यहाँ लेवल को टच करके ग्रीन कैंडल आई थी तो ग्रीन आ सकती है, लेकिन ट्रेंड डाउन है तो इसमें वीकनेस भी दिखी, दोनों तरफ से आप देख सकते हो, यहाँ भी वीक यहाँ भी वीक, यानी एक वीक कैंडल है तो यहाँ एक अपोजिट कलर की कैंडल आ सकती है। प्राइस एक्शन इसी को बोलते हैं। लेकिन देखते हैं क्लोजिंग अपनी अपने आसपास जा रही है कैंडल अभी अपने एंट्री पॉइंट के। अरे अरे लॉस कर दिया, चलो कोई इशू नहीं है। मैं मार्टिंगल यहीं पे लूँगा, थोड़ा सा और ऊपर जाए।
चलो मैंने मार्टिंगल यहीं पे ले लिया है क्योंकि वो ट्रेड अपना विन होना था, लेकिन गैप अप भी हुआ, गैप डाउन होता तो अपना विन हो जाता, लेकिन गैप अप होने की वजह से लॉस हुआ और वहाँ से वीकनेस दिख रही है, देख सकते हो इस जगह से मार्केट को ऊपर जाने में अभी तो दिक्कत हो रही है फ़िलहाल के लिए। तो देखते हैं, वेट करते हैं। डाउन ट्रेंड है तो ज़्यादा से ज़्यादा अपॉर्चुनिटी हमें डाउन की ढूंढनी है। थोड़ी सी एंट्री उसमें मिस हुई, नहीं तो वो ट्रेड अपना विन हो जाता। कोई इशू नहीं है, देखो सीखना चाहोगे तो सीख के ट्रेड खुद से कर सकते हो, नहीं समझ में आ रहा साथ में ट्रेड करना है, कुछ चीज़ें पूछनी है, कुछ और कुछ हेल्प चाहिए तो आ सकते हो। लिंक से अकाउंट बना के फिफ्टी डिपॉजिट करके ज्वाइन कर सकते हो। किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो पूछ सकते हो आके, साथ में ट्रेड करके देख सकते हो। ट्रेड अपना विन हुआ, गैप डाउन हुआ, नहीं तो फिर मैं से मैं यहाँ फिर से डाउन की ट्रेड करता। अभी कितना दिखा रहा है, नाइन्टी टू हो गया है। एक जगह कहीं कोई अच्छा लेवल मिल जाता तो फिर मैं टेन डॉलर का ट्रेड लगा देता, तो उसमें अपना हंड्रेड हो जाता। यहाँ देखो डाउन का डाउन ट्रेंड तो है, लेकिन कैंडल बहुत वीक है, तो प्राइस एक्शन के अपोजिट तो मुझे नहीं जाना है। वेट करते हैं, किसी चार्ट पे देख लेते हैं। देखो मार्केट ख़राब रहेगी तो लॉस भी होता है, ऐसा नहीं है हमेशा प्रॉफिट होता है, क्योंकि बीच में चार छः आठ दिन मार्केट बहुत ख़राब थी तो अपना ट्रेडिंग भी कुछ अच्छा नहीं जा रहा था, लेकिन अभी मार्केट अच्छा कर रही है तो फिर फिर से अपना ट्रेडिंग अच्छा हो गया, कोई इशू नहीं है। देखो प्राइस एक्शन पे ही हम ट्रेड करते हैं, वेट करते हैं। यहाँ कुछ खास दिख नहीं रहा है, चलो दूसरे चार्ट पे देख लेते हैं। कभी-कभी ऐसे होता है कि मार्केट में कोई लेवल नहीं दिखता है। यहाँ देख सकते हो, यहाँ से एक बार सेलर की कैंडल आई थी साइड में इन्वर्टेड हैमर, लेकिन यहाँ से बायर ही प्रेशर में दिख रहे हैं, नीचे से खींच खींच के ऊपर ले जा रहे हैं। तो मैं यही दो ट्रेड प्लेस करके अप डायरेक्शन की, और नीचे मुझे एंट्री चाहिए थोड़ा। अरे बहुत ख़राब एंट्री लग गई, इन्वर्टेड हैमर का लेवल होता है वहाँ। चलो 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 बढ़ाना पड़ेगा मुझे, एक ही ट्रेड मैं करूँगा। ये ट्रेड मेरा लॉस हो गया तो एक ही ट्रेड मैं करूँगा। ये पिछली कैंडल को खींच के ले गए थे बायर, इसकी वजह से मैंने हालांकि इसके विक को क्रॉस नहीं किया, लेकिन चलो मेन चीज़ होता है हैमर, तो इसकी वजह से वहाँ पे रेड कैंडल आई, कोई इशू नहीं, चलो गलती हो जाती है। दूसरे चार्ट पे देखते हैं, एक ही ट्रेड करके मैं आपको हंड्रेड पूरा करके दिखाऊंगा, थोड़ा और ऊपर जाए। अरे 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 नहीं नहीं, यहाँ वीकनेस दिख रही है मुझे, लेकिन एंट्री अच्छी चाहिए फिफ्टी परसेंट के आसपास तो सोच सकते हैं। नहीं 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 एंट्री करूँगा उस पर मैं। कोई अच्छा लेवल चाहिए क्योंकि ट्रेड बड़ा है, बीस डॉलर का है, तो कोई बढ़िया लेवल चाहिए मुझे। यहाँ ट्रेंड अप है और एक रिवर्सल कैंडल आ गई है, फिर ये कैंडल उसको कवर करेगी, बायर का प्रेशर है, तो यहाँ मैं सीधे आपके लिए जाऊँगा। सबसे बेस्ट ट्रेड तो यही है ट्रेंड के साथ में, बस ये कैंडल वीक ना दिखे, स्ट्रॉन्ग कैंडल होनी चाहिए, बहुत बड़ी भी ना दिखे, और नीचे क्लोजिंग होनी चाहिए इसकी। मारो बुझो बनेगी तो भी मैं आपके लिए ही जाऊंगा। अरे यार, एंट्री थोड़ी सी गलत हो गई है, मैंने आपके लिए ट्रेड ले लिया है। वेट करते हैं, ट्वेंटी डॉलर का ट्रेड है क्योंकि वो ट्रेड मेरा लॉस हुआ था तो मेरा एटी टू आ गया है। अब ये विन हो जाएगा तो इसमें मेरा हंड्रेड लग जाएगा, लेकिन एंट्री थोड़ी सी गलत हो गई है। ट्रेंड अप है तो डरने की कोई बात नहीं है, और एक स्ट्रॉन्ग कैंडल भी पीछे है तो कोई इशू नहीं है, बस डोजी ना बने, बस डोजी बन गई तो लॉस हो जाएगा, नहीं तो हंड्रेड लग जाएगा। चलो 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 लग जाएगा भाई। अब यहाँ पे ट्रेड लेने का reason, buyer buyer buyer, strong buyer, weak seller, फिर बायर की स्ट्रॉन्ग कैंडल, इसका फिफ्टी परसेंट एक लेवल होता है, फिर बायर की एक स्ट्रॉन्ग कैंडल। तो अभी एट सेकेंड है, सेवन, इतनी नीचे तो नहीं आनी चाहिए, देखते हैं। चलो ट्रेड अपना विन हो गया है और मुझे लग रहा है हंड्रेड, चलो एग्जैक्टली हंड्रेड हो गया। तो दोस्तों I hope आज के वीडियो से भी आपने कुछ सीखा होगा, और आपको ट्रेड साथ में करना है तो मेरे लिंक से अकाउंट बना के आ जाओ, साथ में ट्रेड करेंगे। कुछ पूछना है, कुछ जांचना है, आप जो भी पाँच दस डॉलर टारगेट रखोगे भाई उसको पूरे दिन में ट्रेड करा के मैं कोशिश करूँगा उसको पूरा करने की। तो आना है तो आ जाओ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।